तो हेलो गाइज, वेलकम तो स्मार्ट एजुकेर और यहार आएम अगेन विट न्यू इंट्रेस्टिंग टॉपिक, दोस्तों आपने कई बार देखी होगे हमाई डेली रूटिन लाइफ में कि हर गाडियों को अलग-अलग, कई गाडियों में वाइट कलर की नंबर प्लेट दी जाती है, यलो कलर की नंबर प्लेट जाती है, कई गाडियों में अपने नोटिस किया होगा कि ब्लू कलर की नंबर प्लेट होती है, ग्रीन कलर की नंबर प्लेट होती है, पर ऐसा क्यों होता है दोस्तों, मतलब अलग-अलग गाडियों में अलग-अलग नंबर प्लेट Q दी जाती है तो आज हम वही discuss करने वाले हैं दोस्तो तो चलिए दोस्तो भिनाज़ देरी के शुरू करते हैं तो दोस्तो पहला है white color की number plate ये white color की number plate किने दी जाती हैं दोस्तो ये उन गाड़ियों को दी जाती हैं दोस्तो जो owner उनको personal काम के यूज के लिए यूज करते हैं फॉर एक्जामपल हमने एक बाइक खरी दी जो की हमें मदद कर रही है हमारे परसनल यूज के लिए जैसे की ओफिस जाने के लिए वर्क जाने के लिए कहीं और कहीं जाने के लिए एक्सेक्टरा तो उन गाड़ियों को हम वाइट कलर की नंबर प्लेट देते हैं सेकेंड यलो कलर की नंबर प्लेट अब दोस्तों आपने एक ट्रक खरीदा आपने बाइचा से एक कार खरीदी या तो आप कह सकते हो डगगा खरीदा तो आप उसमें आप अपना माल लोड कर रहे हो और उसको ट्रांसपोर्ट के लिए यूज कर रहे हो तो दोस्तों मतलब आप उसको अपने कमर्शिल यूज के लिए यूज कर रहे हो तो उन गाड़ियों को यलो कलर की नंबर प्लेट दी जाती हैं दोस्तों money next number plate आती है blue color के number plate यह आपको अक्सर दोस्तों दिखेगी दिल्ली में क्योंकि यह जो number plates मिलती है यह उन लोगों को मिलती है जो foreign embassies की लोगों होते हैं जो foreign ambassadors होते हैं जो यहाँ पर रहके इंडिया में रहके अपना काम को करते हैं तो दोस्तों आप अक्सर देखोगे दिल्ली में कि जो foreign embassy के लोगों होते हैं जो foreign ambassadors होते हैं उनकी गाडियों में जो US diplomats हो गए etc उन लोगों की गाडियों को blue color की number plate दी जाती हैं अब दोस्तों चोहती है military vehicles आप अक्सर देखोगे जो उनका first character होता है वो एक upper arrow रहता है third character में एक alphabet होता है और जो last रहता है number plate जो last word उसमें भी एक alphabet होता है तो ये दोस्तों इन गाडियों को number plate दी जाती हैं अपने national defense की तरब से जो हमारे defense minister है उनके तरब से इन गाडियों को issue की जाती जैसे jeeps हो गई, trucks हो गई military के trucks हो गई, armed vehicles हो गई इन सब गाडियों में ये particular number plates दी जाती है और हमारी next है green number plates अब दोस्तो green number plates की नहीं दी जाती है जो हमारी आजकल की ये आ रही है electric vehicles आ रही है उन्हें green number plates दी जाती है अब दोस्तो green basically आपको क्या बताता है क्योंकि वो electric vehicles है इसलिए वो pollution free है इसलिए उन्हें green का green color का number plate दी जाता है to indicate pollution free vehicles तो दोस्तों आशा करता हो कि आपको ये video पसंद आई होगी और अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज डोंट फर्गेट तो subscribe the channel like the channel and share it तो दोस्तों मिलते हैं और भी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तिल देन बाई बाई